प्राकृतिक आपदा के कारण, हम सब की चिंता बढ़ती चली जा रही है। लोगों ने अपने परिवार्जन खोए हैं, संपत्ति खोई हैं, राष्ट्र ने भी पारावार नुक्सान भोगा है। इस संकट की घड़ी में उन सब के साथ खड़ा है। मेरे प्याने देश्वासियों, हम जरा आजहदी के पहले के वो दिन याद करें। सेंकडो साल की घुलामी हर कालखन संगर्ष का रहा। युवा हो, बुजर्ग हो, किसान हो, महिला हो, आदिवासि हो। उन्होंने गुलामी के खिलाब जंग लड़ते रहे, अविरत जंग लड़ते रहे। इतियास गवा है, कि 1857 के स्वाता संगराम जिसको हम याद करते हैं, उसके पुर्व भी हमारे देश के कई आदिवासि छेत्र थे, जहां आजादी का जंग लड़ा जाता था। शाथियों, गुलामी एदा इतना लंबा कालखन, जिल्मी शाचक, अप्रम पार्यातनाएं, सामाने से सामाने मानवियों का विस्वात तोड़ने की हर तर्कीव है, उसके बावजुद भी, उस समय की जंग संगराम के हिसाब चारिप चारिस करोर देश वासि, आज़ादी के पुर्वत, चारिस करोर देश वासियों ने, वो जज़वा दिखाया, वो सामर्थ दिखाया, वो एक सपना लेकर के चले, एक संकल्प लेकर के चलते रहे, जूजते रहे, एकी स्वर्था बंदे बातरम, एकी सक्पना था भारत की आज़ादी का, चारिस करोर देश सवासियों ने, और हमें गर्व है, कि हमारी रगों में उनी का खून है, वो हमारे पुर्वच थे, सिर्फ चारिस करोर, चारिस करोर लोगों ने, दुनिया की महा सत्ता को उखाड़ करके भैच दिया था, गुलामी की जंजुरों को तोर दिया था, अगर हमारे पुर्वच, जिनका खून हमारी रगों में है, आज हम तो एक सो चारिस करोर है, अगर चारिस करोर गुलामी की बेडियों को तोर सकते हैं, अगर चारिस करोर आजहादी के सपने को पुर्ण कर सकते हैं, आजहादी लेकर के रह सकते हैं, तो एक सो चारिस करोर देश के मेरे नागरीक, एक सो चारिस करोर मेरे परिवार जान, अगर संकल पर ले करके चल पड़ते हैं, एक दिशान निर्धारित करके चल पड़ते हैं, कदम से कदम मिलाकर, कंदे से कंदा मिलाकर, अगर चल पड़ते हैं, तो चुनोदियां कितनी भी क्यों न हो, अभाव की मात्रा कितनी हित्तिवर क्यों न हो, संसाधनों के लिए जूजने की नौबत हो तो भी, हर चुनोदि को पार करते हुए, हम सम्रद्ध भारत बना सकते हैं, हम 2047 विख्सिद भारत का लक्ष्य प्राप्त कर सकते हैं, अगर 40 करोर देशवासी अपने पुर्शार्थ, अपने समर्पर से, अपने त्यार्थ, अपने बलिजान से आजादी दे सकते हैं, आजाद भारत बना सकते हैं, तो एक सो चानिस करोर देशवाती उसी भाव से संब्रिद्ध भारत भी बना सकते हैं साथियों वो एक समय था जब लोग देश के लिए मरने के लिए प्रतिबद्द्द थे और आजहादी मिली थी आज ये समय है देश के लिए जीने की प्रतिबद्द था अगर देश के लिए मरने की प्रतिबद्द था आजहादी देला सकती है तो देश के लिए जीने की प्रतिबद्द था सम्रिद्द भारत भी बना सकती है साध्यों विक्सित भारत 2047 इस तरफ भाषन के शब्द नहीं है इसके पीछे तठोर परिशम चल रहा है देश के कोटी कोटी जनों के सुझाओं लिये जा रहे है और हमने देश वाज़ियों से सुझाओं मांगे और मुझे प्रसंदता है कि मेरे देश के करोरों नागरी को ने विक्सित भारत 2047 के लिए अंगिनत सुझाओं दिये है हर देश वाज़ि का सपना उसमें प्रतिमिम्बित हो रहा है हर देश वाज़ि का संकल्प उसमें जलकता है युवा हो बुजुर्ग हो गाउं के लोग हो शहर के लोग हो किसान हो कामदार हो दलीद हो आदिवासी हो पहड़ों में रहने वाले लोग हो जंगल में रहने वाले लोग हो शहरों में रहने वाले लोग हैं हर किसी ने 2047 में जब बेश आजादी का 100 साल मनाएगा तब तक विश्चित भारत के लिए अनमोल सुझाव दिये हैं और मैं जब इन सुझावों को देखता था मेरा मन प्रसंद हो रहा था उनोंने क्या लिखा? कुछ लोगोंने कहा कि दुनिया का skill capital बनाने का सुझाव हमारे सामने रखा 2047 विशिक भारत के लिए कुछ लोगोंने भारत को manufacturing का global hub बनाने के लिए सुझाव दिया कुछ लोगों ने भारत के हमारी उनिवर्सिटीज ग्लोबल बने इसके लिए सुझाओ दिया कुछ लोगों ने ये भी कहा कि क्या आजादी के इतने सालों के बार हमारा मीडिया ग्लोबल नहीं होना चाहिए कुछ लोगों ने ये भी कहा कि हमारा स्किल्ड हुआ विश्व की पहली पसंद बनना चाहिए कुछ लोगों ने सुझाओ दिया भारत को जल्द से जल्द जीवन के हर छेत्र में आत्मंदिर भर बनना चाहिए कई लोगों ने सुझाओ दिया कि हमारे किसान जो मोटा अनाच पैदा करते हैं जिसको हम स्री अन्न कहते हैं उस सूपर फूर्ड को दुनिया के हर डाइनिंग टेबल पर पोंचाना है हमें विश्व के पोशन को भी बल देना है और भारत के छोटे किसानों के भी मजबूती देनी है कई लोगों ने सुझाव दिया कि देश में स्थानी अस्वराज के संस्ताव से ले करके अनेक की काईया है उन सब में गवन्नन्स के रिफॉर्म की बहुत जरूरत है कई लोगों ने लिखा कि न्याय के अंदर जो विलंभ हो रहा है उसके प्रतिचिंता जाहिर की और ये भी कहा कि हमारे देश में न्याय व्यवस्ता में रिफॉर्म की बहुत बड़ी जरूरत है कई लोगों ने लिखा कि कई ग्रिन फिल्ड सीडिज बनाने की अब समय की मांग है किसे ने बढ़ती हुई प्राकृति अपदाओं के बीच शासन प्रतासन में कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए एक अभ्यान चलाने का सुझाव दिया बहुत सारे लोगों ने ये सपना भी देखा है कि अंतरिक्ष में भारत का स्पेस टेशन जल्द से जल्द बनना चाहिए किसे ने कहा भारत की जो परमपरिक ट्रेडिशनल मेडिसिन है हमारी आउसदी है दुनिया जब हांग होलिस्टिक हेल्ग केर की तरफ जा रही है तब हमें भारत की परमपरिक आउसदिया और मेलनेस हब के रुपे भारत को विख्षित करना चाहिए कोई कहते है कि अब देर नहीं होने चाहिए भारत जल्द से जल्द दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी उकनोमी बनना चाहिए साथियों में इसलिए पढ़ रहा हता कि मेरे देश वाक्षियों ने सुझाव दिये मेरे देश के सामाने नागरिक ने ये सुझाव हमें दिये है मैं समझता हूँ जब देश वाक्षियों की इतनी विशाल सोच हो देश वाक्षियों की इतने बड़े सपने हो देश वाक्षियों की इन बातों में जब संकल्प जलकते हो तब हमारे भीतर एक नया संकल्प द्रड़ बन जाता है हमारे मन में आत्म विस्वात नहीं उचाई पर पहुंच जाता है और साजियों देश वाच्यों का ये भरोसा सिरब कोई intellectual debate नहीं है ये भरोसा अनुभव से निकला हुआ है ये विश्वास लंबे कालखन के परिशम के पैदावर है और इसलिए देश का सामान ने मान भी याद करता है जब लाल किले से कहा जाता है कि हिंदुस्तान के 18,000 गाउँ में समय सिवा में बिजली पहुंचाएंगे और वो काम हो जाता है तब भरोसा मजबूत हो जाता है जब ये तैय होता है का आजहादी के इतने सालों के बाद भी डाई करोर परिवार ऐसे हैं जहां बिजली नहीं है वो अंदेरे में जिंदी की विवजारते हैं डाई करोर घरों में बिजली पहुँच जाती है तब सामान ने मानवी का भरोसा बढ़ जाता है जब दार किर्ज़ स्वच्छ भारत की बात कही जाए तब इस देश के अगरीम हरोर पंग्ती में बैठे विये लोग हो गाउं के लोग हो गरीब बस्ती में रहने वाले लोग हो छोटे छोटे बच्चे हो हर परिवार के अंदर स्वच्छता क्या वातावन बन जाए स्वच्छता की जर्चा हो स्वच्छता के संदन में एक दूसरे को रोक टोकने का निरंतर प्रयाद चलता रहे मैं समझता हूं क ये भारत के अंदर आई हुई नई चेतना का प्रतिभिम है। जब देश के सामने लाल के से कहा जाए कि आज हमारे प्रिवारों में तीन करोर परिवारे से हैं, जिरेके घर में नल से जल मिलता है। आवशक है हमारे इन परिवारों को पीने का शुद्ध पानी पहुँचे जल जीवन मीशन के तहट इतने कम समय में नए बारा करोड परिवारों को जल जीवन मीशन के तहट नल से जल पहुँच रहा है आज पंदरा करोड परिवार इसके लाभारती बन चुके हैं हमारे कौन लोग बन चित थे इन व्यवस्ताओं से कौन पीछे रह गए थे समाच के अगरिम पंक्ति के लोग इसके लिए अभाव में नहीं जीते थे मेरे दलीत मेरे पीडीत मेरे शोशीत मेरे आदिवासी भाईबें मेरे गरीब भाईबें मेरे जुकी जो अपने में जिंदकी खुजादने वाले लोग बोई तो इन चीजों के अभाव में जी रहे थे हमने अनेक ऐसे प्राथिवी के आवसेट्टाओं की पूर्ति के लिए प्रयास किया और उसका परिणाम हमारे इन सारे समाज के बंदूओं को मिला है हमने गोकल फॉर लोकल का मंत्र दिया आज मुझे खुशी है कि वोकल फॉर लोकल ने अर्थ तंत्र के लिए एक नया मत्र बन गया है हर डिस्ट्रिक अपनी पैदावर के लिए गर्व करने लगा है वन डिस्ट्रिक वन प्रोड़क का माहुल बना है अब वन डिस्टिक वन पोड़क को वन डिस्टिक का वन पोड़क एक्सपोर्ड कैसे हो उद दिशा में हर जीले सोचने लगे हैं रिन्यूबल एनर्जी का संकल पलिया था जीट ट्वेंटी समू के देशों ने जितना किया है उससे जाउदा भारत ने किया है और भारत ने उर्जा के खेत्र में आत्मा निर्वर मनने के लिए ग्लोबल वार्मिंग की चिंताओं से मुक्ति पाने के लिए हमने काम किया है सात्यों देश गर्व करता है आज जब फुनकेक की सभलता हो के लेकर पूरा विश्व भारत से कुछ सीखना समझना चाहता है कि लोकों को वैकिनेशन का काम हमारे इसी देशों में हुआ यहीं देश हैं जो कभी आतताई आतंकवादी हमें आकर के मार के चले जाते थे जब देश की सेना सर्जिकल स्ट्राइब करती है जब देश की सेना एर स्ट्राइब करती है तो देश के नौजवानों का सीना उंचा हो जाता है तन जाता है गर्व से भर जाता है और यहीं बाते हैं जो आज एक सो चालिस करोर देश स्वास्यों का मन गर्व से भरा हुआ है आत्म विश्वास से भरा हुआ है शाथियों इन सारी बातों के लिए एक सुविचारित प्रयास हुआ है रिफोम की परंपरा को सामर्थ दिया गया है नक कर तरीकों के नक कर नख को ले करके और जब राज नितिव नेतरुत्व की संकल पशक्ती हो दढ़ विर्षमाथ हो जब सरकारी मशिरी उसको लागू करने के लिए समर्पन भाव से जुट जाती है और जब देश के हर नागरी उस सपने को पूरा करने के लिए जन भागी दारी करने के लिए जन अंदोलन बनाने के लिए आगे आता है तब हमें निश्चित प्रणा मिलता ही रहता है मेरे प्यारे देश वासियों हम ये न भूले कि देश उस परितिस्यों सभी दसकों तक भी आज़ादी के बाद समय बिताया है जब होती है चलती है अरे यारे तो चलेगा अरे हमें क्या मेहनत करने की जरूता है अरे मामला है आज ने पेड़ी दिखेगी अरे हमको मोका मिला है यार मोच कर लो आगे वाला आगे का जाने हमें क्या कर रहा है हम अपना समय निकाल दे अरे नया करने जाओ गयो कोई बाबाल उड़ जाए पता नहीं क्यों देश पर स्टेटस को का माहूल बन गया था जो है उसे से गुजारा कर लो यही का माहूल बन गया था और लोग तो कहता है रे चोड़ो अब कुछ होने वाला नहीं है चलो ऐसा ही मंद मर गया था हमें इस मानसिक्ता को तोड़ना था हमें विश्वास से भरना था और हमने उदिस हमें प्रया किया कई लोग तो कहते थे अगली पीड़ी के लिए काम हम अगी से क्यों करें हम तो आज का देखें लेकिन देश का सामान नागरी ये नहीं चाहता वो बड़लाव के इंतजार में था वो बड़लाव चाहता था उसकी ललक थी लेकिन उसके सपनों को किसी ने तबज्जु नहीं दी उसके आशा अकांशाओं को पेश्चाओं को तबज्जु नहीं दी गई और उसके कारण वो मुसिबतों को जेलते हूँ गुजारा करता रहा वो रिफॉर्म्स का इंतजार करता रहा हमें जिम्मेदारी दी गई और हमने बड़े रिफॉर्म्स जमीन पर उतारे गरीब हो, मिड़े क्लास हो, हमारे वंचीत लोग हो हमारी बड़ती जती शहरी आबादी हो, हमारे नवजवानों के सपने हो, संकल्प हो, आकांचाय हो उनके जीवन बे बड़लाव लाने के लिए रिफॉर्म का बार्ख हमने चूना और मैं बेस वाच्छों को विश्वात दिलाना चाहता हूँ रिफॉर्म के प्रति हमारी जो प्रतिबतता है, वो पिंक पेपर के एडिटोरियल के लिए सिमित नहीं है हमारे रिफॉर्म की ये प्रतिबतता है, वो चाहर दिन की वहवाही के लिए नहीं है हमारी रिफॉर्म्स की प्रक्रिया किसी मजबूरी में नहीं है देश को मजबूती देने के इरादे से है और इसलिए मैं आज क्या सकता हूँ रिफॉर्म्स का हमारा मार्ग एक प्रकार से ग्रोप की ब्लूप्रिंट बनी हुई है यह हमारा रिफॉर्म्स यह ग्रोप्स यह बढ़्याओं यह सिर्फ डिबेट कलब के लिए इंटलेक्ट्वल सुसाइटी के लिए एक्सपर्ट लोगों के लिए सिर्फ चर्चा का विश्य नहीं है साथियों हमने राजनीति मजबूरी के कारण नहीं किया है हम जो गिल्टी कर रहे हैं और राजनीति का भागा गुना करके नहीं होते हैं हमारा एक ही संकल्प होता है नेशन फर्स्ट नेशन फर्स्ट रास्तहित सुप्रेम यह मेरा भारत महान बने इसी संकल्प को लेकर करके हम कदम उठाते हैं साथियों जब रिफार्म की बात आती है एक लंगा परिवेश आए अगर मैं उसकी चर्चा में चला जाओंगा तो साइद गंटों निकल जाएंगे लेगिन एक छोट़ा सा उदान देना चाहता है बैंकिंग शेतर में जो रिफार्म हुआ आप सोचिए बैंकिंग सेतर का क्या हाल था ना विकास होता था ना विस्तार होता था ना विस्वाध बढ़ता था उतना ही नहीं जिस प्रकार की कारणा में चले उसके कारण हमारे बैंक संकटों से गुजर रहे थे हमने बैंकिंग सेक्टर को मजबूत बना ले लिए अनेक भी रिफॉर्म्स किये और आज उसका कारण हमारी बैंक विश्व में जो इनी गुनी मजबूत बैंके हैं उसमें भारती बैंकों ने अपना स्थान बनाया है और जब बैंक मजबूत होती है तब फॉर्मल एकॉनोमी की टाक़त भी बढ़ती है जब बैंक की बहुता बन जाती है जब सामा ने खास करके मध्यमबर के परिवार की जो रिक्वार्मेंट होती है उसको पूरा कदे की सबसे बड़ी टाक़त बैंकिंग सेक्टर बे होती है